नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ पांडे और आप देख रहे हैं NS education YouTube channel. दोस्तों आज हम बात करेंगे medieval india के इंट्रोडक्शन के बारे में। Medieval india जिसे हम madhyakaleen bharat भी कहते हैं। दोस्तों स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि जो चैनल है NS eDUCATION, यहाँ मैं जो स्टार्ट कर रहा हूं अभी वो मेडिवल मेडिवल हिस्ट्री से स्टार्ट कर रहा हूं, मतलब madhyakaleen bharat के इतिहास से स्टार्ट कर रहा हूं। लेकिन आगे आने वाले टाइम में मैं इसमें आधुनिक भारत का इतिहास, प्राचीन भारत का इतिहास या इसके अलावा जो और जो दूसरे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए जो सब्जेक्ट्स हैं, जैसे अगर मैं बात करूं फिजिक्स, केमिस्ट्री या फिर मैं बायोलॉजी की बात करूं, ये सारी चीजें भी आपको आ, मेरे चैनल पे अवेलेबल होंगी। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो इकोनॉमी हुआ, ज्योग्राफी हुआ, इन सब के बारे में भी आपको यहाँ पे वीडियोस अवेलेबल होंगे जो कुछ ही दिनों में होंगे। इसके अलावा जो इंग्लिश वोकैब जो सबसे बड़ी कमी होती है हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए, उसके लिए भी मैं एक वोकैब को याद करने के लिए विद ट्रिक्स कुछ वीडियोस लेके आऊंगा। अगर आप बोलो आप आप लोग वो पसंद करेंगे तो मैं उस चीज को भी आगे कंटिन्यू करूंगा। इसके अलावा अगर आप इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं तो इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स के लिए भी इंजीनियरिंग ब्रांच से रिलेटेड भी मैं आगे कुछ वीडियोस लेके आऊंगा, जहां पे आपका जो टेक्निकल नॉलेज है उसको मैं एनहांस करने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों madhyakaleen bharat का जो इतिहास है उसको शुरू करने से पहले हम एक दो चीजें डिस्कस कर लेते हैं जो आगे आने वाले टाइम में हमारे जो वीडियोस हैं उनको समझने में आपको बहुत ज्यादा एक आप मान के चल सकते हैं कि बहुत ज्यादा मजा आएगा अगर आपको वो चीज समझ में आ गई तो। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूं कि ये india का मैप है, इसमें मैं यहाँ पे नॉर्थ लेता हूं, ये साउथ हो गया, ये वेस्ट हो गया और ये ईस्ट हो गया। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि यहाँ पे जितने भी प्लेसेस हैं, मैंने कुछ एनसर्कल कर रखी हैं प्लेसेस, ये प्लेसेस जो इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं जो madhyakaleen bharat का इतिहास जानने के लिए जरूरी है। तो इसमें आपको थोड़ा सा ये आइडिया होना चाहिए मैप में कि कौन सी प्लेस कहाँ पे है। ये चीज आपको आगे आने वाले वीडियोस को समझने में बहुत ज्यादा हेल्प करेगी। फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूं काबुल, तो काबुल की आपको प्लेस पता होना चाहिए। ये तो खैर काफी फेमस जगह रही है, आज के डेट में भी है तो आपको पता ही होगी। लेकिन गजनी गजनी जो प्लेस है उतनी ज्यादा फेमस नहीं है आज की डेट में, तो आपको ये पता नहीं होना होगी। तो आपको थोड़ा सा इनका आइडिया होनी चाहिए कि मैप में कहाँ पे कौन सी प्लेस, उसकी लोकेशन कहाँ पे है। जैसे ये गजनी हो गया, ये मुल्तान हो गया, ये आधुनिक बलूचिस्तान है।
जिसको मकरान कहा जाता था पहले, ये सिंध वाला जो एरिया है, यहाँ से जो सबसे ज्यादा जो अटैक्स हुए हैं वो यही सिंध वाले एरिया से और मुल्तान से अटैक हुए हैं। जो या तो हम अटैक्स की बात करें कि जो अरब्स ने अटैक किया है, कई किए हैं, या फिर जो अटैक्स किए हैं टर्क्स, जो तुर्की हुए उन्होंने जो अटैक किए हैं, तो उन्होंने सबसे पहले आके यहीं पे आक्रमण किए हैं। या तो हम मुल्तान की बात करें या फिर हम सिंध की बात करें, तो ये जो उत्तर पश्चिमी जो एरिया है यहाँ पे ही अटैक सबसे ज्यादा हुए हैं, क्योंकि इस तरफ तो अगर हम बात करते हैं तो इस तरफ तो हिमालय है, यहाँ पे समुंदर है, यहाँ पे भी समुंदर है, तो जो भी अटैक्स होने हैं वो india पे कहाँ से होने हैं, यहाँ से ही होने हैं। तो ये प्लेसेस के बारे में आपको पता होना चाहिए, जैसे ये मालवा हो गया, ये बुंदेलखंड का एरिया है, यहाँ पे कलिंजर है, यहाँ पे बिहार हो गया, ये बंगाल हो गया। इसके अलावा हम बात करें तो ये कन्नौज वाला एरिया है जो काफी इंपॉर्टेंट रहेगा आपका मेडिवल हिस्ट्री में। मेवाड़, चित्तौड़, ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। आधुनिक गुजरात, कच्छ के बारे में आपको पता होना चाहिए। ऐसे ही ये उच्च करके एक जगह है, इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। ये तो ये सारी प्लेसेस आपको पता होनी चाहिए। और आप कोशिश करें कि जब भी पढ़ने के लिए बैठे हैं तो मैप आपके साथ में हो, जो आपको बहुत ज्यादा मदद करेगा इतिहास को समझने में। चलिए दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं। तो जो इंडियन हिस्ट्री है, मैं थोड़ा सा बेसिक्स आपको बता देता हूं कि जो इंडियन हिस्ट्री है उसको मेनली तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। एंशिएंट पीरियड मतलब जो प्राचीन भारत का इतिहास है, दूसरा फिर madhyakaleen bharat का इतिहास, और तीसरा मॉडर्न पीरियड या आधुनिक भारत का इतिहास। तो ये स्टोन एज से लेकर सेवेंथ सेंचुरी तक एंशिएंट पीरियड है आपका, आठवीं शताब्दी से उन्नीसवीं शताब्दी तक, सॉरी अठारहवीं शताब्दी तक आपका मेडिवल पीरियड है, और अठारहवीं शताब्दी के बाद से जो पीरियड है उसको हम आधुनिक भारत का इतिहास या मॉडर्न पीरियड कहते हैं। लेकिन इसमें जो मेडिवल पीरियड है, इस मेडिवल पीरियड को ही दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। एक अर्ली मेडिवल पीरियड है, एक लेट मेडिवल पीरियड है। तो जो अर्ली मेडिवल पीरियड है इसके बारे में हम थोड़ा सा मेडिवल हिस्ट्री में ज्यादा डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन जो मेडिवल पीरियड है इसके बारे में हम ज्यादातर जो एंशिएंट पीरियड के जो बाद हम मतलब इन सब चीजों का डिस्कशन जो हम करेंगे वो एंशिएंट पीरियड के बाद हम डिस्कशन करेंगे। लेकिन अर्ली मेडिवल पीरियड का मेनली हम मेडिवल पीरियड में डिस्कशन करने वाले हैं। तो इसमें हम मेनली देखते हैं कि जो इंपॉर्टेंट किंगडम्स हैं वो कौन कौन से रहे। तो सबसे पहले जो मैप है उसको मैप को हम तीन पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। एक नॉर्थ india होगा आपका या उत्तरी भारत, एक दक्कन होगा आपका, एक साउथ india मतलब दक्षिणी भारत। अगर आप यहाँ पे मैप में देखें तो ये आपको दक्कन दिख रहा है, यहाँ पे देखिए। तो ये जो यहाँ से जो एरिया हुआ करता था ये दक्कन वाला एरिया कहलाता था। इसके बाद अगर हम नीचे चले जाते थे तो ये साउथ india यहाँ पे रहेगा आपका। इसके बाद अगर हम ऊपर की बात करेंगे तो ये पूरा नॉर्थ india की श्रेणी में आएगा। तो थोड़ा सा आप वेरिएशन देख सकते हैं। जरूरी नहीं है कि मैं मैप में यहाँ पे अगर लाइन बता रहा हूँ तो ये एरिया यहाँ से लेके यहाँ तक ही होगा। मेरा एक बस आइडिया है कि आपको ये चीज यहाँ से समझ में आनी चाहिए, पता होनी चाहिए कि दक्कन जो प्लेस है वो कहाँ पे है। अगर मैं कहीं आके जाके थ्योरी में नॉर्थ इंडिया की बात कर रहा हूँ तो आपको ये चीज पता होना चाहिए कि नॉर्थ इंडिया मैप में कहाँ कहाँ है, मैं कहाँ कहाँ की बात कर रहा हूँ। फॉर एग्जाम्पल जैसे अगर मैं उत्तर पश्चिम की बात कर रहा हूं तो उत्तर पश्चिम में जो आधुनिक पाकिस्तान है मैं उसकी बात कर रहा हूं। अगर मैं यहाँ पे विजयनगर साम्राज्य की बात कर रहा हूं तो विजयनगर साम्राज्य की बात करने का मतलब हुआ कि मैं यहाँ पे दक्कन के जो नीचे वाला पोर्शन है साउथ में जो है मैं उसकी बात कर रहा हूं। तो इस तरीके से आपका ये मैप में तीन तरीके से मैं डिवाइड करूंगा इसको, और हम इसको तीन तरीके से स्टडी करने वाले हैं। तो अगर मैं नॉर्थ इंडिया की बात करूं तो नॉर्थ इंडिया में जो मेन रहे हैं वो दिल्ली सल्तनत और मुगल्स रहे हैं। ये दिल्ली सल्तनत जो करीब करीब 320 साल तक चली है। इसके अलावा ये भी मुगल्स भी काफी लंबे टाइम तक चले हैं। इसके अलावा उतने टाइम पे दक्कन में क्या चल रहा था ये हम देखेंगे तो दक्कन में चल रहा था भाई विजयनगर साम्राज्य। तो विजयनगर साम्राज्य का भी काफी रोल है इंडियन हिस्ट्री में। चूंकि यहां से क्वेश्चंस काफी कम आते हैं, जो मेन क्वेश्चंस जो आने वाले हैं आपके वो दिल्ली सल्तनत से, मुगल से, यहां से आने वाले हैं। साउथ इंडिया की अगर हम बात करें तो क्वेश्चंस ज्यादा यहां से भी नहीं आते हैं। तो इसमें मेनली जो है वो है आपके पांडव्स और पल्लव्स। तो इनके बारे में हम थोड़ा सा जाके डिस्कस करेंगे। दोस्तों मैं आपको एक और चीज बता देना चाहता हूं कि जब भी आप हिस्ट्री पढ़ें तो उसको आ, मतलब इस तरीके से ना पढ़ें कि उसको आपने बहुत शॉर्ट में पढ़ लिया, क्योंकि क्या होता है जब भी हम हिस्ट्री पढ़ते हैं तो हम पॉइंट्स में पढ़ लेते हैं। पॉइंट्स में पढ़ने के बाद क्या होता है कि दो तीन चार दिन तो वो हमको याद रहते हैं, लेकिन फिर धीरे धीरे वो भूलना शुरू हो जाते हैं। तो अगर आप इस चीज से बचना चाहते हैं तो थोड़ा सा उसको लिंक करके पढ़ना सीखें। जब आप उसको लिंक करके पढ़ना सीखेंगे, मैप की मदद से पढ़ना सीखेंगे, तो आपको हिस्ट्री कभी भी नहीं भूल सकती। इस बात को आप बिल्कुल अच्छे तरीके से समझ लिए। तो बस आपको लिंक करके चलना है, ना तो आपको सन याद करने पड़ेंगे। जनरली हिस्ट्री के जो स्टूडेंट्स होते हैं, जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे होते हैं, तो वो हमेशा यही चीज बोलते हैं कि हिस्ट्री के जो सन होते हैं वो याद नहीं होते हैं। तो उसको मैं आपको याद करने के एक दो ट्रिक्स बता दूंगा कि उनको कैसे याद करना है, उनको कैसे अच्छे तरीके से याद रखा जा सकता है, तो वो हम आगे डिस्कस करेंगे। चलिए तो इसके बाद हम देखते हैं कि हम जो मेडिवल पीरियड है उसमें हम मेनली क्या क्या पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे हम अर्ली मेडिवल पीरियड। तो अर्ली मेडिवल पीरियड में मेनली जो हम पढ़ने वाले हैं वो पढ़ने वाले हैं हम राजपूत वंश के बारे में। तो जो राजपूत शासक हुए हैं हम मेनली उनके बारे में अर्ली मेडिवल पीरियड में पढ़ने वाले हैं। तो इनमें से कुछ मैं आपको एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल बता देता हूं कि जैसे गुर्जर प्रतिहार वंश हुआ तो ये आपका राजपूत वंश में आता है। इसके बाद अगर मैं बात करूं चौहान वंश, तो ये भी एक राजपूत वंश में ही आते हैं। गहड़वाल गहड़वाल वंश अगर मैं बात करूं तो ये भी इसी में आते हैं। चंदेल वंश की मैं अगर बात करूं तो ये भी इसी में आते हैं। तो इस तरीके से काफी राजपूत शासक हुए हैं जिनके बारे में हम बहुत ज्यादा तो नहीं, इसमें हम थोड़ा सा इनको शॉर्ट में ही डिस्कस करेंगे क्योंकि यहां से एग्जाम्स में क्वेश्चन बहुत कम आते हैं। तो मैं मतलब एक लेवल पे इसको डिटेल में डिस्कस करने वाला हूं, लेकिन स्टिल आपको थोड़ा सा इसमें ध्यान से पढ़ना पड़ेगा क्योंकि इसमें ज्यादातर मैं पॉइंट्स ही आपको बताने वाला हूं, बहुत ज्यादा डिटेल में इसको हम डिस्कस नहीं करेंगे। इसके बाद फिर अगर हम बात करते हैं तो बात करते हैं हम मुस्लिम इन्वेडर्स की। मुस्लिम इन्वेडर्स मतलब मुस्लिम आक्रमणकारी। तो इसमें जो हम मेनली बात करेंगे वो हम बात करेंगे कि जो अरब से जो आक्रमण हुए हैं आज के भारत पे, या फिर अगर हम बात करें तुर्की से जो आक्रमण हुए हैं, तो अरब से जो आक्रमण हुए उनमें मोहम्मद बिन कासिम का नाम आता है, महमूद गजनबी का नाम आता है। इसके अलावा अगर हम टर्कीस की बात करें तो यहाँ पे मोहम्मद गौरी का नाम आता है। तो इनके बारे में हम मुस्लिम इन्वेडर्स में डिस्कस करने वाले हैं। इसके बाद फिर हम दिल्ली सल्तनत के बारे में बात करेंगे। तो दिल्ली सल्तनत में जो मेन पांच जो डायनेस्टीज हुई हैं उन डायनेस्टीज के बारे में, उन वंश के बारे में हम डिस्कशन करने वाले हैं, जिनमें से जैसे अगर हम बात करें तो एक हो गई आपकी गुलाम वंश, जिसको हम इलवरी डायनेस्टी के नाम से भी जानते हैं, खिलजी वंश हो गया, तुगलक वंश हो गया, सैयद वंश हो गया। तो इन सब चीजों के बारे में हम दिल्ली सल्तनत में डिस्कस करेंगे। इसके अलावा हम दिल्ली सल्तनत का जो प्रशासन व्यवस्था था, जो एडमिनिस्ट्रेशन था, या इनकी जो न्याय व्यवस्था थी कि इनके यहाँ जो केंद्र में जो प्रशासन चलता था वो कैसे चलता था, इनके जो प्रांत होते थे उनमें जो प्रशासन चलता था वो कैसा चलता था, इनके बारे में मैं एक सेपरेट वीडियो ही लेके आऊंगा। इसके बाद फिर हम Regional Kingdoms की बात करेंगे। Regional Kingdoms में हम मेनली जो बंगाल, जौनपुर, उड़ीसा, मेवाड़, कश्मीर, गुजरात, इन सब के बारे में यहाँ पे डिस्कशन करेंगे कि दिल्ली सल्तनत जब हमारा दिल्ली सल्तनत का जब पतन चल रहा था तो उतने टाइम इन उतने टाइम पे इन Regional Kingdoms का एक आप मान सकते हैं कि राइज होना स्टार्ट हो गया था। तो उनके बारे में भी डिस्कस करना बहुत जरूरी है। या फिर हम भी बात करें कि जब दिल्ली सल्तनत चल रही थी तो आसपास के एरियाज में क्या चल रहा था, जब यहाँ पे दिल्ली सल्तनत थी तो बंगाल में कौन शासन कर रहा था, ये सारी चीजें हम यहाँ पे Regional Kingdoms में डिस्कस करने वाले हैं। इसके अलावा फिर इसके बाद हम बात करेंगे मुगल सल्तनत की या मुगल राजवंश की। तो मुगल्स जो राजवंश है इसकी जो स्थापना की थी उसका श्रेय जाता है बाबर को। बाबर के बाद फिर हुमायूं, फिर अकबर, इसके बाद फिर जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब, ऐसे बहुत सारे इनके शासक आए हैं। इसके बाद फिर हम एक सेपरेट वीडियो लेके आएंगे कि जो मुगल सल्तनत का जो एडमिनिस्ट्रेशन था, इनका इनका जो जस्टिस एंड पनिशमेंट व्यवस्था थी वो कैसी थी, इनकी इकोनॉमी कैसी थी, इसके बारे में हमें थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करना पड़ेगा। तो हम मुगल सल्तनत के बारे में भी डिटेल में डिस्कस करेंगे और इनके एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में भी डिटेल में डिस्कस करेंगे। इसके बाद फिर हम Marathas की भी बात करेंगे। औरंगजेब के टाइम पे Marathas काफी शक्तिशाली हो गए थे, तो हम Marathas के बारे में भी काफी डिस्कस करेंगे। यहाँ से जो मेन है आपके वो क्वेश्चंस आपके मेनली यहाँ से बनेंगे। रीजनल किंगडम से बहुत ज्यादा क्वेश्चंस नहीं आते हैं, दिल्ली सल्तनत से क्वेश्चन बनेंगे आपके, Muslim Invaders से बहुत ज्यादा क्वेश्चन नहीं आते हैं, एंड मुगल सल्तनत से आपके क्वेश्चंस बनेंगे और कुछ क्वेश्चंस आपके मराठा से भी बन सकते हैं। तो मेनली हम इन सब चीजों के बारे में यहाँ पे डिस्कशन करेंगे। इसके बाद दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छे लग, अगर हमारे वीडियोस आपको अच्छे लगते हैं तो आप उनको लाइक करें, उनके ऊपर कमेंट भी कर सकते हैं। कमेंट में आप जैसे अगर कोई स्पेशल वीडियो बनवाना चाहते हैं किसी टॉपिक के ऊपर तो आप उसके बारे में बता सकते हैं। इसके अलावा आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने का जो सबसे बड़ा फायदा आपको होगा कि हमारे जो वीडियोस अपलोड होंगे चैनल पे उनका आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। नोटिफिकेशन के थ्रू आपको एक लिंक भी मिल जाएगी, उस लिंक के थ्रू आप यहाँ पे जा सकते हैं। तो हमारा जो चैनल है NS eDUCATION, आप इसको यूट्यूब पे सर्च करके सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा आप हमारा फेसबुक पेज है, आप फेसबुक पे जाके डायरेक्ट सर्च कर सकते हैं at the rate N S educations. तो इस पेज को भी आप जाके लाइक कर सकते हैं, जहां पे मैं जो भी टॉपिक्स होंगे उन टॉपिक्स से रिलेटेड जो भी कुछ पीडीएफ फाइल्स होंगी या डॉक्स फाइल होंगी उन फाइल्स को मैं अपलोड करूंगा। इसके अलावा कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के भी मैं वीडियोस लेके आने वाला हूं। तो वो वीडियोस जिसमें मैं कुछ, जैसे मान लो हमने दिल्ली सल्तनत खत्म किया तो दिल्ली सल्तनत के बाद मैं एक वीडियो लेके आऊंगा जिसमें मैं कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो हैं वो आपके लिए सॉल्व करवाऊंगा। तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस लगाने के बाद ही आपको थोड़ा कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा कि हमने जो पढ़ा है तो हमसे क्वेश्चंस बनने लगे हैं। इसके अलावा तो वो सारी चीजें आपको फेसबुक पेज पे आ, उनकी जो फाइल्स हैं, पीडीएफ फाइल्स हैं वो मिल जाएंगी। अगर आप यहाँ इस तरीके से सर्च नहीं कर पा रहे हैं तो आप डायरेक्ट यहाँ से फेसबुक पेज पे जा सकते हैं, www.facebook.com/nseducations/, इसको आप टाइप कीजिए आपके यूआरएल पे और आपको डायरेक्ट पेज पे पहुंच जाएंगे और आप वहां पे जाके पेज को लाइक कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको एक चीज और बता देना चाहता हूं कि जो और भी जो सब्जेक्ट्स हैं उन सब्जेक्ट्स के भी वीडियो मैं जल्दी ही लेके आऊंगा, चाहे हम साइंस की बात करें, चाहे हम ज्योग्राफी, चाहे हम इकोनॉमी की बात करें और इंजीनियरिंग से रिलेटेड और इंग्लिश से रिलेटेड जो भी वीडियोस हैं वो वीडियोस मैं जल्दी ही लेके आने वाला हूं, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके अलावा मैं एक और आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इन वीडियोस को शेयर जरूर करें ताकि आपके जो दोस्त हैं जो एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं उन तक भी ये वीडियोस पहुंचे, उनको आप इन वीडियोस के बारे में जरूर बताएं। और इसके अलावा कोई भी टॉपिक पे आप वीडियोस बनवाना चाहते हैं तो जरूर कमेंट करें। Thank you, thank you very much.